PHP के CRUD operation के अंदर update हम लोग perform कर रहे थे और उसको हमने complete भी कर लिया था ये था हमारा last video के according कि यहाँ पर ये detail है जैसे कि शिवानी कुमारी है शिवानी कुमारी सिंग है फीमेल है उसका email address है अगर मुझे इसके email address में शिवानी कुमारी जोड़ना है या किसी भी entry को यहाँ से change करना है तो मैं क्या करता था update के ऊपर हम लोग यहाँ पे click कर रहे थे और click करने के बाद यहाँ पर हमने कर दिया इसको शिवानी कुमारी सिंग या जो भी आपको रखना हो agree किया update किया तो यह हमारा successfully update हो रहा है मैं आपको इसको back करके दिखाऊंगा अब यहाँ पे दो problem है पहला तो यह है कि update होने के बाद नीचे हमारे पास message आ रहा है message आ रहा है उसमें कोई problem नहीं है बट यह एक्चली यहीं रुक गया तो मुझे मालूम नहीं पड़ता submit होने के बाद कि यह update हुआ है या नहीं हुआ है देखो मैं यहाँ पे दुबारा लिख करके भी update कर सकता नहीं क्योंकि यहाँ देख करके कोई पता नहीं चल रहा है और दुबारा करने में कोई घाटा नहीं है बट resources यूज हो रहा है बार बार मेरा front end का form database से link हो रहा है online server के उपर आपका CPU यूज होगा RAM यूज होगा तो यह चीज अच्छी नहीं है पहला तो यह हो गया दूसर यहाँ पे updated entry जो है वो receive हो रही है राइट अपडेट तो हो चुक है common sense है आप बोलोगे यह क्या बात कर रहा है refresh करेगा तो ही तो दिखाई देगा वो कोई issue नहीं है मैं यह नहीं चाहता कि मैं दो बार back करू refresh करू मैं इसको automate करना चाहता हूँ कि मैं क्या करूँ मैं पेश बगरा करके इस वाले पेश के उपर ला करके छोड़ दे ताकि हमारा time जो है वो बच जाए क्योंकि हजारों admissions करने होते हैं वो इतना process थोड़ी ना repeat करता बैठेगा बंदा back करता रहेगा right दूसरा issue यह update का button कुछ खास नहीं लग रहा मैं सीधा बोलू तो घटिया लग रहा है बहुत as compared to this one तो अभी हम लोग यहाँ पे इस update के button को correct करेंगे और साथ ही साथ redirection को भी यहाँ पर perform करेंगे अगर आपने इस series को अब तक follow up नहीं किया है तो description से आप complete playlist का link ले करके इन videos को follow up कर सकते हो starting के videos designing का part है उसके बाद development का part है वीडियो को start करने से पह तो सबसे पहले तो redirection वाले काम को करते हैं बड़ा ही असान है एक line का ही code है मैं चाहे तो खुद भी type कर सकता हूँ और credit ले सकता हूँ but मुझे पता है आप लोग इसमें mistake कर दोगे so it's better कि हम उस line को net से उठा ले Google पे जाकर के आपको type करना है HTML meta tag to redirect refresh नहीं बात एक ही एक ह यहां पर उठा लो बस किसी भी तरीके से इस line को दुनिया भर के यहां पर आपको options मिल जाएंगे कहीं भी click कर दो में मुद्धा यह हमें वो line चाहिए बस एक यहां पर नीचे scroll करोगे ना तो यह वो line है लेकिन यह actually एक image है यहां पर मैं देख पा रहा हूँ मुझे यह line ज जगह पे और जहां पर मैंने उसको एक message दिया है कि अगर update हो गया तो बोल दे record हो गया updated इसके बाद आ करके हमें उसको paste करना है लेकिन इसके बाद ना problem यह आता है कि PHP के अंदर इन सभी को हमें single quote करना पड़ेगा मेरे PC में चल जाता है लेकिन maximum computers में और maximum user में double quote single quote के कारण यह फस्ता है line so it's better कि हम इसे यहाँ paste ना करें हमें इसे single quote करना होता है पर single quote के साथ हर एक का run नहीं करता तो मैं क्या करूँगा मैं इसके just बाद आ करके PHP को ही बंद कर दूँगा simple और नीचे आ करके क्योंकि नीचे का else part भी तो चला नहीं है न बिना इसके तो unexpected end of file का error आ आपको तो इसके नीचे आ करके यहाँ पर मैंने PHP को start कर दिया तो उपर से लेकर करके common यहाँ तक PHP चलेगा और उसके बाद इस बीच के line में यहाँ जो मैं लिखूंगा उसको ignore करते हुए वो नीचे के PHP को चलाएगा in short सारा कुछ normal चलेगा अब यहाँ आ करके ना मैं कर द करता हूँ उसको paste यहाँ paste करने का फायदा यह है कि यह PHP का part है ही नहीं PHP तो उपर बंद हो गया और दुबारा नीचे start हो रहा है it means यह एक HTML का part है और इसमें single code double code का कोई चक्कर नहीं है यह ऐसे ही चल जाएगा सबसे पहला काम जो हमें करना है इस two की जगा पे हमें कर देन है five तू छोड़ दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है वैसे तो मैं zero करूंगा और जो भी यहाँ आपको link मिलता है उसको आपको हटा देना है ठीक है कोट वगरा मत हटा देना डबल कोट यहाँ है यहाँ है और यहाँ भी है चार जगवा पे ठीक है मैंने यहाँ से URL को हटा दिया इसकी जगह पे आपको कौन सा URL देना है रीफ्रेश करके display.php उपर और कुछ मत देना यह पूरा यहाँ से कर लेना है आपको copy इस जगह पे आपको कर देना है paste जूम कम करके दिखाऊँ तो कुछ ऐसा code है आपके सामने रहेगा meta sttp equip content equals to five और URL में आपका URL चलो जू मैंने यहाँ पे refresh कर दिया पहले इसकी working को देखते हैं और उसके बाद मैं आपको इसको समझाऊँगा कि इसका meaning क्या बनता है मैं आ गया यहाँ पे मैंने इसको कर दिया refresh और roll number four को मैं यहाँ से कर रहा हूँ edit मैंने update पे click किया और इसको मैंने कर दिया summon ठीक है सुमन करने क बाद बाकी हो फिलाल मैं ignore कर रहा हूँ और यहाँ आ करके इसको भी मैंने सुमन कर दिया accept पे click किया update पे click किया तो आप देखो one two three four five यहाँ से redirect हो करके यहाँ पे आ गया मेरे counting में 18 second का उपर नीचे हो गया but अब एक चीज़ आपको clear हो चुका होगा ना तो मैं back आया दो बार ना ही मैंने refresh किया सुमन यहाँ पे आ चुका है और जो मैंने आपको कहा कि automated करना है हमेंसे वो हमने यहाँ पे complete कर लिया अब समझते हैं कि यह code आखिर काम क्या करता है तो देखो meta tag लगाना है वो हमने ऊपर भी लगाया था उसको ignore करो sttp connection का use कर रहे है हम लोग यहाँ पे क्योंकि अगर आप इसको copy करके paste करोगे तो आप देख सकते हो sttp होता है हमारा local host ठीक है क्या करना है refresh करना है content को content equals to 5 का क्या मतलब है मैंने 5 टक count किया आप समझ चुके हो इसको कि इसका मतलब है 5 seconds यानि कि यह एक timer है हमें 5 seconds वेट न अपडेट हो चुका है तो वापस उसको display के page के उपर ले करके चले जा तो इस जगह पे आपको वो pass करना है I hope आप इस line का meaning यहाँ पे समझ चुके होंगे अब क्योंकि मैंने इस timer को zero कर दिया तो again एक problem यहाँ पे देखने को मिलेगी अभी तक क्या हो रहा था कि नीचे एक जाओगा बटन पर क्लिक करते ही वहाँ आ गया अब बहुत सारी भीड हो लाखो की entry हो और मैंने मालो की 30,000 वाले को update मारा हो तो क्या मैं scroll करके 30,000 वाले के पास जाके पढ़ूंगा कि भाई update हुआ है क्या अभी तो 5 entry है न इसलिए हम देख पा रहे हैं गला मेरा बहुत ख करना है दिन में हजारों entries पास करनी है तो ये convenient नहीं है तो in short वो जो मेरा message नीचे आ रहा था ना जो 0 second के कारण गायब हो गया वो दिखे गाई नहीं solution ये है कि मुझे still उसको user को बताना है कि हाँ भाई record अपडेट हुआ है या fail हो गया अगर मैं अपने code में आ करके देखूं तो अब इसका कोई sense ही नहीं बनता है बट वो 0 second के कारण आपको दिखनी रहा और वो सिर्फ मुझे field बताएगा अगर field हो गया तो redirect नहीं करेगा ठीक है तो चलो हमें काम करते हैं यहां पे एक alert box लगा लेते हैं ठीक है इसके लिए java script का एक line यूज़ करना है तो इतना कोई महाभारत नहीं है समझ में आ जाएगा मैं यहां से कर लेता है इसको control x और इसके double quote के अंदर मैंने का script java script के लिए आपको ये script tag यूज़ करना दिखता है तो browser के ऊपर ये defer कर सकता है ठीक है तो मैंने यहां पे कहा alert ये एक alert box है a l e r t alert के बाद parenthesis या फिर goal वाले bracket ठीक है अब मैं अभी भी PHP के अंदर हूँ ध्यान दे double quote यहां है दूसरा double quote यहां है अगर मैंने यहां double quote ले लिया तो PHP यहीं से start होके यहीं बंद हो ज तो overall जो आपकी eco की line है वो कुछ ऐसी रहेगी कि भाई अगर record update हो गया है तो बोल दे record updated चेक कर लेते हैं refresh कर देता हूँ और यहां आ करके जो हमारा second वाला entry है चलो किसी को भी पिकर लेते हैं यहां आ गया मैं और मैंने इसको कर दिया मुंबई चीक है मुंबई करने के बा चुका है जब तक मैं इसके okay बटन पर क्लिक नहीं करूंगा यह redirect नहीं होने देगा ठीक है कहता local host says record updated चलो जी okay किया वापस आ गया मैं यहां पर और मैंने क्या update किया मुंबई यह देखो तो एक problem हो गया मेरा यहां पर solve in short दो problem solve हो गया हमारे redirection भी हो गया हमारा refresh करने की problem भी यहां पर खतम हो गई अब हमें सही करना इस button को ताकि वो दिखने में कुछ ऐसा लगे ठीक है अब इस button को सही करने के लिए हमें यहां पर CSS का use करना पड़ेगा लेकिन CSS की coding करने से पहले मैं आपको यहां पर domain research के बारे में बताना चाहूंगा अगर आप अपने business को online ले करके आना चाहते हैं और आपको अपने लिए एक domain name एक hosting की requirement है तो आप domain research.com पर आ करके उन services को select कर सकते हो आप यहां पर read out कर सकते हो domain research आपको light speed की technology प्रोवाइड करते हैं pure SSD का disk space, SSL certificate आपको free मिलता है, secured and 20 time server आपका fast रहने वाला है, pricing plan के अगर हम बात करें तो 59 प्राइस यहां पर vary करते हैं, personal plan के अंदर आप एक website को host कर सकते हो, unlimited SSD की storage है, unlimited email address create कर सकते हो, bandwidth unlimited, light speed की technology है और premium SEO tool आपको free मिलता है, silver plan के अंदर आप तीन website को host कर सकते हो, बाकी सारी चीज़े same है और unlimited है, advanced plan के अंदर आपको एक domain name free मिल जाता है, unlimited websites को यहां पर host कर सकते हो, बाकी सारी चीज़े same है और unlimited है, इन तीनों ही plan में आपको premium SEO tool free मिलता है, जिसकी help से आप अपने website को rank करा सकते हो, basic plan के अंदर आप एक website को host कर सकते हो, 1GB की storage है, 10 email address create कर सकते हो, 5GB की bandwidth है और light speed की technology है, तो आप अपने budget, अपने requirement के हिसाब से domain research.com पे आखर के plan को select कर सकते हो, alright, so CSS का code करने के लिए हम आ जाएंगे कौन से page पे, हमें इसी page के उपर साही करना है, इसका क्या नाम है, display.php, तो मैं यहाँ आ गया, display.php के code के उपर आपको जाना है, ध्यान दे, update के उपर छेडशाड़ मत कर देना, तो यहाँ पे हमने already style sheet हमारी लगा रखी है, अब इस कहीं पे यहाँ पे लिखा होगा, यह हमें मिलेगा इस जगा पर, यह देख रहे हो, ahref equals to और बहार एक message दे रखा है, अब यह normal सा link है, मैंने अपने navigation bar या nav bar या menu bar के अंदर करा रखा है, कि इसको display block कर देंगे, तो यह button की तरह दिखेगा, और काम किया जा सकता है, बट इत है, पहले तो मैं इसको हटा दिता हूँ, यहाँ से, और इस बीच में रहते हुए, मैंने लगा दिया, पहले हमने normal सा एक message लिखा था, अब मैं यहाँ पे button बना रहा हूँ, तो मैंने कहा, input type equals to single quote यूज़ करना, याद रखना, पहले तो मैं एक angular bracket भी close कर दूँ, input type में button मत लेना अब तक समझ चुके होगे, तो हमें यहाँ पे submit रखना है, ताकि PHP deal की जा सके, right, और मैं यहाँ पे इसको save करता हूँ, यहाँ पे आ करके अगर मैं इसको refresh करता हूँ, तो button है, क्योंकि उससे पहले एक anchor tag लगा है, तो still यह next page के उपर ले करके जाएगा, ठीक है, तो update दिखाना है, तो मैंने कर दिया इसको update, इससे क्या होगा, submit की जगा पे, यहाँ पे लिख करके आएगा update, save and refresh किया, तो यहाँ पे बन गया वो update, अब आते हैं इसके CSS पे, उसके लिए यहाँ पे लगा दता हूँ, मैं class name, तो मैंने का class equals to, कुछ भी नाम रख दो, मैंने लगाना, ठीक है, अब यहाँ पे उसका code करना पड़ेगा, कि किस तरीके से इसका design जो है, वो दिखेगा, सबसे पहला काम तो इसका background color चेंज करना है, तो मैंने का background color, green काम ना करे, तो मैं आइनस color मत लिखना, सिर्फ background करके चला के देख लेना, यहाँ पे आ करके save and refresh करता ह तो हो गया, अगर ना हो, तो बेटर है कि अपने browser की history को delete करे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे problem आते है PHP और CSS के साथ, कि history का problem होता है, और वो नहीं impact आपको दिखाई देता, चलो, अब यह font जो है ना, वो दिखनी रहा, green के उपर black थोड़ी दिखता है, तो यहाँ कर दिया, म तो आप जाओ मेरे channel के playlist में, नीचे scroll करो, यहाँ पर CSS की playlist बनी होई है, with projects, आप उसकी practice कर सकते हो, बहुत detailed video आपको यहाँ पर मिलेगी, अब एक चीज मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ, कि जब मैं click करता हूँ ना, वो देख रहा है थोड़ा सा, आपको ब्लैक ब्लैक स दिखाना, पहले भी नहीं दिखाना, click करने के बाद भी नहीं दिखाना, ठीक है, आपको रखना है तो रखो, मैंने यहाँ पर कह दिया कि भाई, इसकी border कर दे zero, और click करने के बाद जो आती है, वो रहता है, outline वो भी चाहिए हमें नहीं, तो वो रहता है, none, ठीक है, outline, none, save and refresh किया, तो आप देखो, वो गायब हो गया, और click करने पे भी नहीं दिखेगा, लेकिन clickable है, don't worry, यह काम करेगा, ठीक है, यह यहाँ से गायब हो गया, अब इसी के साथ-साथ मैं चाहता हूँ, यहाँ पे, edges जो इसके है न, वो हो जाए, थोड़े से curve, again, यह problem create करने लगा हम जाते हैं, page change करके, control 0, दुबारा जूम कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे, और आपको दिखाता हूँ, यह जो है न, काफी sharp है, एक rectangular है, मैं चाहता हूँ, हलका हलका यहाँ से curve हो जाए, तो इस चीज के लिए, CSS के अंदर एक property है, हमारे पास border radius, जो मर्जी रख लो, मैं यहा आता हूँ, 5 pixels, आपके computer में graphic card लगा है, तो थोड़ा जादा रखना, save and refresh करता हूँ, तो यह ऐसा दिखेगा, इतना जादा नहीं है, zoom कम कर लो, control 0 से, तो कुछ ऐसा दिखेगा, still खराब लग रहा है, क्योंकि height और width अभी adjust नहीं किये गए है, right, तो मैं यहाँ पे आता हू और button को specify करता हूँ कि इसकी एक height रहेगी, let's go with 22 pixels, save and यहाँ आ करके हम लोग इसको check करते हैं, I think sufficient है, इसके width को भी मैं यहाँ पे increase कर रहा हूँ, तो मैंने कहा width 80 pixels को हम लोग यहाँ पे try करेंगे, कम जादा करके देख लेना अपने according, save and refresh करता हूँ, तो कुछ इस तरीके क है, and I think match कर रहा है, but मुझे height personally पसंद नहीं आया इतना, 25 करके देखूं मैं यहाँ पे, यहाँ भी gap बढ़ेगा न, वो भी एक बहुत बड़ा problem होता है, थोड़ा सा font weight को भी साही करते हैं, थोड़ा सा गाढ़ा दिखाते हैं उसको, उससे भी यह साही हो जाएगा, तो इस अलग भी नहीं रहा कि यह clickable है, या link है, मैं यह जाता हू, mouse ले करके जाने पे एक हाथ बन करके आए, जिससे यह feel हो कि यह clickable link है, तो cursor कर देंगे, इसका हम लोग pointer, अब अगर मैं save करूं, यहाँ refresh करूं तो देखो, mouse ले करके जाते एक हाथ बन करके आ रहा है, जो की cursor pointer कह लागता है, इसी के साथ हमारा CSS हुआ finish, बट इसको मैं यहाँ से एक pixel और बढ़ा दता हूँ, इसकी height कुछ तो फरक पड़ेगा, better है, अब अगर मैं इसके उपर click करता हूँ, तो इस page के उपर जा रहा है, और यहाँ से हटा करके मैं इसके address को भी change करके देख लूँ कि यह तो कोई फरक नहीं पड़ गया, अपड़ेट पर click किया, okay किया, तो यहाँ पर आ गया पूने, तो इसी के साथ हमारे सारे problems को हमने यहाँ पर सही कर लिया है, उमीद करता हूँ मेरे steps को follow करके आप अब तक यहाँ पर पहुँच चुके होंगे, next video का link आपको description में मिल जाए वाँ यहाँ थे कर दो हमने हैं